और रोहित शर्मा के आंखों में आज आंसू नजर आए। सेमीफाइनल की हार बर्दाश्त नहीं कर पाए Rohit Sharma. I C C T twenty विश्व कप दो हज़ार बाईस के दूसरे सेमीफाइनल में टीम इंडिया को इंग्लैंड के खिलाफ दस विकेट से बुरी तरह से यानी कि शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा है। आज इस मैच में मिली हार के बाद टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा काफी हताश नजर आए। मैच खत्म होने के बाद रोहित ड्रग आउट में जाने के बाद रोते नजर आए और तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, उनकी एक तस्वीर अब सोशल मीडिया पर वायरल होती नजर आ रही है, जिसमें वो अपने सिर नीचे करके काफी निराश नजर आ रहे हैं। और इसके मुकाबले में हार के साथ ही टीम इंडिया का आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार बाईस में सफर खत्म हो चुका है। मैच खत्म होने के बाद जब टीम इंडिया के खिलाड़ी इंग्लैंड टीम से हाथ मिलाकर अपने ड्रग आउट में पहुंचे, तब रोहित शर्मा भावुक हो गए थे। इस दौरान देखा गया था कि टीम के कोच राहुल द्रविड़ काफी देर तक कप्तान रोहित को समझाते नजर आए और इस बातचीत के दौरान रोहित शर्मा खुद पर नियंत्रण नहीं रख पाए और उनके आंखों से आंसू छलक गए। इस मुकाबले में टॉस हारने के बाद टीम इंडिया को पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिला था। वही रोहित शर्मा को देखे किस तरह से रोते नजर आए। ओपनर बल्लेबाज के एल राहुल ने निराश किया सभी को आज। वही रोहित शर्मा भी रन रन भी नहीं बनाने के लिए संघर्ष करते हुए नजर आए आज। और इसके अलावा लगातार शानदार फॉर्म में चल रहे सूर्य कुमार यादव भी सेमीफाइनल मैच में कुछ खास कमाल नहीं दिखा सके। हालांकि विराट कोहली और हार्दिक ने जरूर अर्धशतकीय पारी खेली, लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी थी। मैच में विराट कोहली ने गेंद में पचास रन बनाए, वहीं हार्दिक पांड्या ने तैंतीस गेंदों में तिरसठ रन की दमदारी पारी खेली। टीम इंडिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए इंग्लैंड के सामने एक सौ उनसत्तर रनों का लक्ष्य आज रखा था। इसके जवाब में इंग्लैंड के ओपनर बल्लेबाज एलेक्स और जोस बटलर ने दमदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन किया। इंग्लैंड के लिए एलेक्स हेल्स ने सैंतालीस गेंद में छियासी रनों की दमदारी पारी खेली। वहीं कप्तान जोस बटलर ने उनचास गेंद में अस्सी रनों का योगदान दिया और इन दोनों की विस्फोटक बल्लेबाजी के कारण इंग्लैंड ने सोलह ओवर में ही बिना कोई विकेट गंवाए एक सौ सत्तर रन बनाकर दस विकेट इंडिया से लिए और मैच को अपने नाम किया।